हाय ऑल, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल MeraSyllabus में। तो जैसा कि आ, मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया था कि अगर आप गवर्नमेंट, राजस्थान गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई एग्ज़ाम फिलअप करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। तो रजिस्ट्रेशन का वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप देख सकते हैं। आज देखते हैं कि आ, जो Lab Assistant का form आया हुआ है वो आप कैसे फिलअप करते हो। तो Step by Step मैं आप लोगों को बताऊंगा और आप उसको फॉलो करके अपना फॉर्म फिल कर सकते हो। तो सबसे पहले जो आपने क्रेडेंशियल जनरेट किए थे रजिस्ट्रेशन में अपने लास्ट वीडियो में, वो यूज़ करके आपको सबसे पहले लॉगिन करना है। तो जब आप लॉगिन कर लोगे तो आपका जो फर्स्ट पेज है, आपका प्रोफाइल है, वो ओपन हो जाएगा। तो अगर आप जो आपने अकाउंट दिया है और आप खुद वो फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपके जो कुछ डिटेल्स हैं जो ऑलरेडी फिलअप मिलेंगे आपको, जैसा कि आपका फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, आपकी ईमेल आईडी है और ये चीज़ें। अगर आपको अकाउंट वही रखना है बट आपको जो फॉर्म फिलअप करना है वो दूसरे कैंडिडेट के लिए करना है तो आपको अपना प्रोफाइल अपडेट करना पड़ेगा। तो जैसे मेरे केस में मैंने अकाउंट तो मेरा सेम रहने वाला है जो मैंने लास्ट टाइम क्रिएट किया था, बट मैं जो फॉर्म फिलअप करूँगा Lab Assistant का वो किसी और कैंडिडेट के लिए कर रहा हूँ। तो इसलिए मेरे को जो अपना फर्स्ट नेम है वो आपको एंटर करना है। उसके बाद मेरे को डिस्प्ले नेम देना है, जो मेरी कैंडिडेट की डेट ऑफ बर्थ रहेगी वो फिलअप करनी है। उसके बाद मेरे को जेंडर डिफाइन करना है, ईमेल आईडी सेम रहने वाला रहेगा। उसके बाद टेलीफोन नंबर जो आपका मोबाइल नंबर रहना है कॉन्टैक्ट के लिए वो आपको देना है। उसके बाद जो आपको डिफाइन करना है वो आपका रहेगा पोस्टल एड्रेस। तो ये और ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो भी आप डिटेल्स डाल रहे हो वो आपकी गवर्नमेंट आईडी के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, या फिर आपका जो टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट में जो डिटेल्स दी गई हैं वो उससे मैच करती रहनी चाहिए। अदरवाइज जब आपका वेरिफिकेशन के टाइम पे रहेगा तो अगर वो डिफरेंट हुआ तो वहाँ पे आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। तो ये डिटेल्स हैं, चलिए ये मैंने कंप्लीट कर दी हैं, मेरी प्रोफाइल ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। अब मैं सिंपली करूँगा क्या, अपडेट पे मेरे को क्लिक करना है। तो यहाँ से मेरी जो नई प्रोफाइल है वो अपडेट हो चुकी है। अभी आप लोगों को दिख रहा होगा S S O file has been updated. अब यहाँ से करना क्या है, जो मेरा मेन पेज है वो एप्लीकेशंस ओपन हो जाएंगी। तो आपको रिक्रूटमेंट पोर्टल सर्च करना है, क्विक सर्च में रिक्रूटमेंट पोर्टल ये आपको दिखेगा, यहाँ से आपको ओपन कर लेना है और ये पेज दिखेगा यहाँ पे my application notification and ongoing recruitment for Rajasthan government. यहाँ से आपको जो भी फॉर्म आप फिलअप कर रहे हो वो सेलेक्ट करना है, उससे रिलेटेड आपको पोस्ट नज़र आ जाएंगी, कितनी पोस्ट किस डिपार्टमेंट के लिए है, उसकी ओपनिंग डेट क्या है, क्लोजर क्या है, एग्ज़ाम डेट कब का रहने वाला है, एटसेट्रा एटसेट्रा। उसके बाद आपको सिंपली करना क्या है, क्लिक now पे, अप्लाई now पे क्लिक करना है और जिस कोर्स के लिए आप फॉर्म फिल कर रहे हो, टेंथ बेस पे, ट्वेल्थ बेस पे, ग्रेजुएशन बेस पे, वो आपको क्लिक करना है। उसके बाद जब आप सेलेक्ट कर लोगे तो आपका फर्स्ट जो पेज है फॉर्म फिलअप के लिए वो ओपन होएगा, बेसिक डिटेल। तो यहाँ से आपको कैंडिडेट नेम, उसके बाद जेंडर पेरेंट पेरेंट्स नेम में सबसे पहले आपको फादर नेम डिफाइन करना है, फिर मदर नेम डिफाइन करना है, उसके बाद जो आपको आपकी date of birth and I repeat जो भी आपकी डिटेल रहेंगी वो सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग रहेंगी। अगर ये डिफरेंट होती है तो आपका वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम होएगी। तो याद रहे कि आप जो भी डिटेल्स डाल रहे हो वो आपकी मैच कर रही हो आपकी सर्टिफिकेट से और ठीक हो। जब आप ये डिटेल्स ऐड कर दोगे तो उसके बाद आपको यहाँ से अगर आप स्पेशली एबल्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो वो डिफाइन करना है, अदरवाइज़ नहीं हो तो आपको नोट एप्लीकेबल सेलेक्ट करना है यहाँ से। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट स्टेप है वो रहेगा सब स्पेशली एबल्ड कैटेगरी। यहाँ से भी अगर आप हो तो आपको सेलेक्ट करना है, अदरवाइज़ नहीं तो आपने वहाँ पे नोट एप्लीकेबल कर दिया तो ये ग्रेड आउट हो जाएगा। उसके बाद आपका रिलीजन रहेगा, उसके बाद आपका मैरिट जो मैरिटल स्टेटस है स्टेटस है वो रहेगा। उसके बाद ये आपका अनमेरिड हो तो ऑब्वियस सी बात आपका ज़ीरो ज़ीरो रहने वाला है, तो यहाँ पे भी ज़ीरो और आपको फिर मोबाइल नंबर प्रोवाइड करना है। ईमेल अकाउंट आपने ऑलरेडी जिस अकाउंट से आप कर रहे हो तो वो ऑलरेडी आपको यहाँ से मिल जाएगा। यहाँ से फिर आपको अपने जो आधार कार्ड आईडी है वो एंटर करनी है। तो ये चीज़ें जब आप एंटर कर लोगे उसके बाद जो आपका नेक्स्ट स्टेप रहेगा वो रहेगा अप्लाइंग फॉर, कि आप जो राजस्थान में स्केड्यूल एरिया से बिलोंग करते हैं या नहीं, वो आपको येस और नो में जवाब देना है। जब आप ये सिलेक्ट कर लोगे उसके बाद आपका कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस रहेगा। एड्रेस आपको जो भी आप कॉन्टैक्ट के लिए देते हो वो एड्रेस आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाना है। तो मैं एक बार अपना जो एड्रेस है वो फिलअप कर लेता हूँ। उसके बाद मेरे को अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, district, pin code and mobile number. तो ये चीज़ें आपको प्रोवाइड करनी है। उसके बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस भी बिल्कुल सेम है तो आपको क्लिक सेव एज अबोव, अगर डिफरेंट है तो वो आप अलग से प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये चीज़ें जब आप फिलअप कर लोगे उसके बाद आपको येस पे क्लिक करना है, because आपका जो ये कह रहा है कि अगर आपका जो डिटेल्स दी है मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वो ठीक है तो। उसके बाद आपका जो सेकंड फेज है form fill up का वो ओपन होएगा, जिसमें आपको पर्सनल डिटेल्स डालनी है। तो इसमें जो सबसे पहला ऑप्शन है वो नेशनैलिटी रहेगा। उसके बाद आपका किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, किस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं, उस डिस्ट्रिक्ट में आपका ब्लॉक कौन सा है और आपकी तहसील कौन सी पड़ती है, देन आफ्टर आपका विलेज क्या है, ये चीज़ें आप कर दोगे। जो नेक्स्ट ऑप्शन रहेगा, अगर आप किसी दूसरी कंट्री से आकर इंडिया में हो तो वो आपको सेलेक्ट करना है, अगर येस तो येस, एंड फिर आपका रहेगा कि किस कंट्री से आप आए हो ये। अगर आपका आंसर रहने वाला है नो तो सिंपली आपको नो पे क्लिक करना है, तो वो जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो आपका ऑटोमेटिकली ग्रेड आउट हो जाएगा।
इसके बाद जो स्पेशल कैटेगरी है वो आपको नीचे डिफाइन करनी है। इसमें आपको आप एक्स सर्विसमैन हो, येस एंड नो, ये चीज़ें देनी है। और आपको याद रखना है कि जो चीज़ें आप इसमें सेलेक्ट कर रहे हो उसके अगेंस्ट में अगर आप येस देते हो तो आपको डिटेल्स देनी पड़ेगी, अगर नो करते हो तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। इसके बाद आप जो एक्स प्रिजनर हो या आप एक्स एम्प्लॉय हो या एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे डिफाइन करनी है। और उसके बाद आपको जो आपकी फैमिली इनकम है वो डिफाइन करनी है येस एंड नो में। तो ये चीज़ें आप कर दोगे। उसके बाद आपको सिंपली करना क्या है, और नीचे जो ऑप्शन है नेक्स्ट का वो करना है, तो आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे। इसके बाद आपका थर्ड ऑप्शन ओपन हो जाएगा form Fill up के लिए, that is qualification and experience. तो जैसा कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया है, मैं जो ये form Fill up कर रहा हूँ ये ट्वेल्थ बेस पे कर रहा हूँ, तो इसमें मेरे को सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी दो ही एजुकेशन चीज़ें डिटेल्स देने की ज़रूरत रहेगी। आप अगर आप ग्रेजुएशन बेस पे कर रहे हो तो आपको ग्रेजुएशन की भी डिटेल्स एंटर करनी है। अब इसमें करना क्या है, सेकेंडरी में आपको जो आपका सब्जेक्ट्स थे उस टाइम पे वो सब्जेक्ट आपको मेंशन करने हैं। उसके बाद आपको किस बोर्ड से आपने वो पास किया था वो डिटेल डालनी है, that is R B S C Rajasthan board of state education. उस क्लास में आपका जो रोल नंबर था वो क्या था, उसके बाद जो आपका रिजल्ट था वो किस फॉर्म में था, सी जी पी ए था, ग्रेड था या परसेंटेज था वो। इसके बाद आपने किस ईयर में कंप्लीट किया था, और जो लास्ट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा कि आपको सेकेंडरी में कितने परसेंटेज मार्क्स ऑब्टेन हुए थे। जब आप ये डिफाइन करोगे तो उसके बाद आपको जो नेक्स्ट स्टेप है वो है सीनियर सेकेंडरी विद साइंस, तो आपको ये भी डिटेल डालना है और डिटेलिंग इसमें आपकी ऑलमोस्ट सेम रहेगी, that is आपके सब्जेक्ट्स, उसके बाद आपका बोर्ड कौन सा था, इसके बाद आपका रोल नंबर क्या था और रिजल्ट्स की परसेंटेज सिस्टम था, सी जी पी ए था या ग्रेड सिस्टम था, एंड फॉलोड बाय आपकी year of passing and grade system, that means आपकी परसेंटेज। तो ये चीज़ें आप लोगों को डिफाइन करनी है। एक एक चीज़ करके आप जो भी मैंडेटरी थिंग्स है, जैसे कि आप लोगों को देख रहे हो कि ट्वेल्थ बेस पे हो तो आपको फर्स्ट एंड सेकंड मैंडेटरी है, स्टार ऑप्शन दिख रहा होगा। थर्ड ग्रेजुएशन बेस पे अगर आप ग्रेजुएशन बेस पे भरोगे तो आपको थर्ड पे भी स्टार ऑप्शन नज़र आएगा, that is कि ये पोर्शन आपको फिलअप करना ही है, इसको आप वैकेंट नहीं छोड़ सकते। तो इसमें भी आपको सेम रहने वाला है परसेंटेज, मेरा परसेंटेज था, अगर आपका ग्रेड है तो आप ग्रेड सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद ईयर एंड आपका परसेंटेज मार्क्स। ये चीज़ें करने के बाद आपको सिंपली करना क्या है, बिल्कुल स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है और इसमें एक चीज़ रहती है कि अगर आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपको बोलेगा कि चेक मार्क द बॉक्स, तो वो बॉक्स ऊपर है जो पेज स्टार्ट होता है वहाँ से आपको दिख जाएगा, जो रेड वर्ड्स लाइंस के सामने उसके सामने ये, ये आपको चेक मार्क करना है, then after click on next. इसके बाद जो ऑप्शन है वो रहेगा अपलोड के लिए, इसमें आपको फोटोग्राफ चाहिएगी, आपकी आ, उसके बाद आपके सिग्नेचर चाहिए हिंदी एंड इंग्लिश बोथ, और जो आपकी फ़ोटोग्राफ्स रहेगी वो क्लीन होनी चाहिए और उसका जो साइज़ है वो in between 50 K B to hundred K B. Same way signature में आपका जो है वो 20 के बी से 50 के बी के बीच में आपका सिग्नेचर लाई करना चाहिए। तो ये चीज़ें आप लोग ऐड कर लेना। अगर आपको एडिट के लिए चाहिए तो मैं जो वेबसाइट का लिंक है वो प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से आप इसको रिसाइज़ कर सकते हो। इसके बाद जो ऑप्शन है वो है बॉडी मार्क। अगर आपकी बॉडी पे कोई ऐसा मार्क है जो आप आइडेंटिटी के लिए प्रोवाइड करवाना चाहते हैं तो वो आपको देना है। ये ऑप्शन फिलअप करने के बाद आपका ऑप्शन रहेगा नेक्स्ट, तो आप यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हो। इसके बाद जो ऑप्शन है वो रहेगा कि आप जो फॉर्म फिलअप कर रहे हो वो उसकी आपको प्रीफरेंस देनी पड़ेगी। तो सबसे पहला जो मैं अपना ट्वेल्थ बेस पे कर रहा हूँ तो मेरा जो प्रीफरेंस वन रहने वाला है वो रहेगा सेकेंडरी एजुकेशन। इसके बाद आप अगर ग्रेजुएशन पे हो तो अकॉर्डिंगली आपको प्रीफरेंसेस वन टू थ्री फोर फाइव करके सेलेक्ट करने हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और आपका फॉर्म फिलअप का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। यहाँ से आपको आपका फॉर्म जो प्रीव्यू है एप्लीकेशन का वो दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ से आपकी जो डिटेल्स अभी तक आपने जो एंट्री की है वो आ जाएंगी। इसमें कुछ चेंज है तो आप यहाँ से अब फाइनल सबमिट से पहले अपडेट करना और यहाँ से आपको फी स्टेटस दिखाई पड़ेगा। तो जब आप यहाँ पे डिक्लेरेशन पे क्लिक करोगे और अपडेट पे क्लिक कर दोगे या फाइनल सबमिट पे क्लिक करोगे, दैट मीन्स इसके बाद आप फाइनल सबमिट एंट्री नहीं कर पाओगे। तो बिल्कुल क्लियरली आप लोगों को देखना है। इसके बाद जो ऑप्शन है वो आपका पार्ट रह जाएगा फीस का, द लास्ट थिंग. तो यहाँ से आपको क्या करना है, आपका 250 का फॉर्म है। इसके बाद आपको पे फीस पे क्लिक करना है। नीचे दिया गया है पे फीस, यहाँ से आपको क्लिक करना है एंड देन ओके. इसके बाद जो आपकी ये विंडो है ये क्लोज हो जाएगी और जो आपका लिंक है पेमेंट के लिए वो एक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ से आपका जो पेमेंट लिंक है वो आ जाएगा। यहाँ से आप नेट बैंकिंग में जो भी आप जिस बैंक के थ्रू आप पेमेंट करना चाहते हैं वो आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ से जो भी आपका इस लिस्टिंग में जो बैंक दिया गया है इन्हीं में से आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद मैंने एसबीआई का सेलेक्ट किया है तो यहाँ से आप लोगों को दिख रहा होगा कि नेट बैंकिंग की फ़ीस कितनी लगेगी। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वही फ़ीस डिडक्ट होगी। तो यहाँ से आपको करना क्या है, पे नाउ पे क्लिक करना है। जी हाँ, यहाँ से आपको पे नाउ पे क्लिक करना है और इसके बाद जो पेज है वो आपका गवर्नमेंट साइट, जो आपका बैंक है उसकी साइट पे आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ से आपका जो भी नेट बैंकिंग का उस बैंक से रिलेटेड आपका यूज़र नेम एंड पासवर्ड है वो आपको एंटर करना है।
जब आप ये कर लोगे तो इसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपका अकाउंट, आपकी डिटेल्स आ जाएंगी। इसके बाद आपकी जो अमाउंट है वो 260 रहने वाली है और आपको करना क्या है, नीचे कंफर्म पे क्लिक करना है। जब आप कंफर्म पे क्लिक करोगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो उस बैंक के साथ रिलेटेड है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद आप जब आप ओटीपी एंटर कर दोगे उसके बाद आपको जो लास्ट स्टेप रहेगा वो कंफर्म पे क्लिक करना। जब आप कंफर्म पे क्लिक कर दोगे तो आपकी पेमेंट, आपको मैसेज आ जाएगा your payment was successful. That means आपकी जो इस फॉर्म के रिलेटेड जो पेमेंट है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो ये 60 सेकंड्स में अपने आप उस आपके फॉर्म पे चला जाएगा, अदरवाइज मैनुअली भी आप क्लिक here पे करके जा सकते हो। तो जब आप क्लिक here पे क्लिक करोगे तो आपका जो फॉर्म था जहाँ पे आपने लेफ्ट किया था वहीं पे आ जाएगा और आपका योर एप्लीकेशन आईडी जनरेट हो जाएगा। ये एप्लीकेशन आईडी जब आप पेमेंट कर दोगे उसी के बाद ही जनरेट होता है, उससे पहले नहीं। यहाँ से आप अगर आपने जो फीस दिया उसकी भी प्रिंट निकाल सकते हो, जो आपका फॉर्म है उसका भी प्रिंट ले सकते हो। तो आप अगर आपको फॉर्म का प्रिंट लेना है तो सिंपली आपको होम पे जाना है और यहाँ से व्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। ये आपका फॉर्म है जो आपने फिलअप किया है। यहाँ से आप नीचे देख पाओगे सिक्स्थ कॉलम में कि फ़ीस आपकी सबमिट हो चुकी है और ये आपकी डिटेल्स रहने वाली है। अगर आपको इसको प्रिंट करना है तो सिंपली आप इस पर प्रिंट पे क्लिक करोगे। अगर आपको सेव करना है तो आप सॉफ्ट कॉपी भी इसकी सेव एज पीडीएफ रख सकते हो। तो ये फॉर्म था जो अभी रिसेंट में निकला हुआ है। तो इस वीडियो को मेरे को बनाना था और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा वीडियो पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें ताकि और भी बच्चे जो ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं वो फिल कर सके। Thank you.